है विवन वेलकम तो मैं चैनल तो जासा कि आप इस ख्रीक में देख सकते हैं आज हम सिखेंगे कैसे किसी भी नंबस को एक्सपेंडेट फॉर्म में लिखें ठीक तो एक्सपेंडेट फॉर्म क्या होती है उसको चली दुस्तों देख लेते हैं ठीक तो आपको कुछ नंबस देता हूं और आपको वन बैबन करके बताऊंगा कैसे इसको एक्पेंडेट फॉर्म में चेंज करते हैं इसे 1 5 7 6 8 पहले तो यह हो गया ठीक है दूसरा आपका हो गया आपका 3 0 8 927 ठीक है तीसरा आपका है जोस्तों 2 4 जीरो 5 6 0 9 ठीक है तो तीनी एक्जैम्पल लोंगा आपको एक्सपेक्ट करते हूं आपको इसली समझ में आगा इतना हैवी टॉपिक नहीं बहुत ज़्यादा इसली है और बहुत ही बच्चों वाला है ठीक मैं तब भी में पढ़ा रहा हूं कि कॉर्स में आपको अच्छे सकते हैं तो आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ठीक यही मेरा मॉटिव है कैसे बच्चों को easy method से मैं उनको teach करूं ठीक है उनको math बहुत जादा easy लगने लगे ठीक है चले start करते है ठीक है तो expanded form क्या होता है expanded form देखिए दोस्तों जैसे 1 5 पहले हम निकालना है 1 5 7 6 8 और कहा है भाई हम इसको expanded form में write करें इसको लिखना है तो क्या करना है सबसे पहले 1 को लिखेंगे 1 के पीछे कितने numbers है 1 2 3 4 चार नमबर है तो 4 0 लगा दो क्या लगा दो 4 0 लगा दो ठीक अभी हो गया फिर and then 5 plus का symbol लगाएंगे and then किसका 10 आएगा 5 को लिखेंगे अब च लिखेंगे और 7 कितने numbers है 1 2 तो 0 लगा देंगे ठीक है अब लेते हैं 6 का number आया यहां पर plus का sign लगा देंगे तो 6 के पीछे कितना number है 1 number है तो 1 0 लगा देंगे फिर आया number 8 का तो 8 के पीछे कितने number है कोई number नहीं तो कोई 0 नहीं लाएंगे यही दोस्तों आपकी हो दूसरा वाला है आपका 3 0 8 927 इसको हमें एक्सपेंट फॉर्म में देखना है ठीक है आप चाहिए तो इसको कर सकते हैं मैं आप वीडियो को पाउस करिए मैं पाच तक गिरूंगा और देखिए आपको इसमें अगर प्रॉलम हा रही है करने में ठीक इसको करके देखिए आ आपको पाउस करके एक बार ट्राइ करने में परदा चल जाएगा पहली बात तो आपको कॉंफिडेंस बिल्ड़ अप हो जाएगा और आपको परदा चले हां मैं कहां पर फस जा रहा हूँ ऐसा मुझे भी काफी बार होता है कि कि मुझे चीज आ गई है मगर जब मैं ठीक है चलिए मैं करता हूँ अब आपने आपने कर लिया होगा 3 ठीक है 3 के पीछ है कितने नंबर है एक दो तीन चार पाच तो पास जिरू लगा दें एक दो तीन चार और यह पाच ठीक बस प्लस का सिंबल लगाएंगे फिर यह देखिए 0 को दोस्तों कभी नहीं लिखते अगर आप कर रहे होंगे तो आप यहां पर अटक गया होंगे इसी हमार में कहा रहा था इसको एक बार ट्राइ कर लो तो 0 को क्या लिखेंगे 0 को लिखेंगे फिर उसके बीचे 0 लगाएंगे नहीं 0 को नहीं लिखेंगे फिर उसके बाद किसका नंबर ले लेंगे 8 को तो ह को वीचे कितने नमबराइए सब्सक्राइब नहीं कोई नमबर कोई भी हम जीरो नहीं बढ़ाइए ठीके चलिए आते हैं अपने थ्रेट वाले question पर तो थर्ड वाला जो हमारा question है वो है two four zero five six zero nine ठीक है इसको एक बार आप करिए ठीक है मैं पाच तक गिंदा हूँ one two three four five ठीक है चलिए मैं आपको बताता हूँ हाई हुब आपने कर लिया होगा तो सबसे पहले हैं रिखिए टू को 2 के बीचे कितने नममर एक दो तीन चार पाच एक दो तीन चार पाच ठीक है होग बार इसके बाद four पोलिए फोर के बीचे कितने नमर एक दो-तीन चार पाच झा गार देंगे four zero eight एक 1 2 3 4 5 ठीख फिर रिक्षे लिंगे 6 तो 10 को लगा देंगे प्लेस के पीठेकर पिर 0 9 के बीचे को है किसी मी नमबर को फिर आगला कैसे घ्री道 ही में इसको उल्टा करेंगे, जिसको हम बोलें, corresponding form, how to change this into this, ठेक हैं, इस वाली form को अगर उसमें change करते हैं, तो इसको दोस्तों बोलते हैं, corresponding form में change करना, तो अगली वीडियो में हम सीखेंगे कैसे किसी भी number को corresponding, expanded form corresponding form में चेंज करें तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए प्रैक्टिस करकर रहिए तिल देन गुडबाई